नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज का चर्चा का विषय है कि किस शिलालेख पर भर राजा ऐसा लिखा हुआ अंकित है, क्योंकि जब आप लोगों से कहते हो कि भर कभी पूर्व काल में कभी राजा थे या शासक थे, भर वे हैं जो कभी राजभर के नाम से जाने जाते हैं, कभी भारशिव के नाम से जाने जाते हैं, कभी भरत के नाम से जाने जाते हैं, तो इनके नाम का शिलालेख कहाँ पर है? जैसे सम्राट अशोक थे तो उनके नाम का शिलालेख बहुत सारा पाया जाता है, जिसमें वो कहते हैं कि मैंने ये कार्य किया है और अपना नाम अंकित करते हैं। ऐसा किस शिलालेख पर किसी राजा का नाम अंकित है और साथ में वो लिखा हो कि मैं भर राजा हूँ, ऐसा शिलालेख कहाँ है और कौन सी शताब्दी का है? यह बहुत ही मार्मिक और बहुत ही गूढ़ प्रश्न है, जिसका आंसर लगभग लगभग एक परसेंट लोगों को भी नहीं पता होगा। तो आज इसकी ही चर्चा हम लोग करेंगे और सबूत के साथ सर, सरकारी एविडेंस या अभिलेख आपको दिखाएंगे। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आपको दिखाते हैं। यह संग्रहालय सेंट्रल म्यूजियम नागपुर का है, वर्तमान में भी यह है। और इस संग्रहालय या इस म्यूजियम के अंदर एक शिलालेख है, एक स्तंभ लेख है, एक पत्थर का शिलालेख है जिसमें लिखा है भर राजा और उस राजा का नाम भी लिखा हुआ है और वह स्तंभ आज भी इस संग्रहालय में है। यह संग्रहालय आप देख लीजिए, कुछ ऐसा दिखता है। संग्रहालय नागपुर में है। और ये देखिए, अभी कुछ लोग कहेंगे अरे बाबा नागपुर महाराष्ट्र में कैसे पहुंच गया? तो दोस्तों शिलालेख तो लंदन तक पहुंच जाता है, अमेरिका तक पहुंच जाता है। तो यहाँ पे पहुंचना सरकारी चीज़ है और सरकार चाहे जहाँ जिस म्यूज़ियम में रखना हो रखे। जैसे भारशिव राजाओं के जो कॉइन सिक्के हैं वो कोलकाता म्यूज़ियम में रखा हुआ है। इसी प्रकार से यह जो शिलालेख है, यह शिलालेख नागपुर संग्रहालय में रखा हुआ है। तो दोस्तों पहले आपको एविडेंस दिखा देते हैं। तो ये दिखा देते हैं, म्यूज़ियम नागपुर लिखा हुआ है और 1941 का है। अब आ जाइए आगे, ये म्यूज़ियम है और म्यूज़ियम में कहाँ लिखा हुआ है ये आपको दिखाते हैं। देखिए दोस्तों, ये लिखा हुआ है पहले लाइन में इंस्क्रिप्शन। इंस्क्रिप्शन मतलब होता है अभिलेख। क्या होता है? अभिलेख। Of the Bhar dynasty. The Bhar dynasty, the Bhar माने आपको पता है भर, भर जिसे राजभर, भर, भरत, भारशिव, भरपटवा कहा जाता है। डायनेस्टी का मतलब होता है वंश, डायनेस्टी का मतलब होता है साम्राज्य या वंश। तो ये जो है भर साम्राज्य का अभिलेख, ऊपर लिखा है इंस्क्रिप्शन, इंस्क्रिप्शन, इंस्क्रिप्शन मतलब अभिलेख, भर साम्राज्य या वंश का अभिलेख। नीचे दूसरी लाइन में आइए तो दूसरी लाइन में लिखा है stone slab, stone slab, stone slab मतलब कोई पत्थर का जो स्लैब हो, स्लैब माने खंभा हो, और वह पत्थर का खंभा हो। ये कहाँ मिला है? पावनी में मिला है। पावनी कहाँ पड़ता है? डिस्ट्रिक्ट भंडारा में।
ये देखिए डिस्ट्रिक्ट भंडारा में। और ये कब का है? ये है फर्स्ट सेंचुरी एडी का है। कब का है ये? फर्स्ट सेंचुरी एडी का है। और ये किस भाषा में था? तो ये था ब्राह्मी भाषा में, ब्राह्मी कैरेक्टर। देखिए सामने लिखा है ब्राह्मी कैरेक्टर। तो ये ब्राह्मी कैरेक्टर माने ब्राह्मी लिपि में है। उस समय ब्राह्मी लिपि का उपयोग किया जाता था। तो अब आप स्क्रीन पे आ जाइए, तो स्क्रीन पे आपको दिखाएंगे। तो देखिए पहली line, the object of this inscription in the Brahmi characters is to record the dedication of slab with footprints by the Bhagadatta. माने ये भगदत्ता नाम के राजा थे और इस भगदत्ता नाम के राजा, और आगे पढ़ लेते हैं, a king of Bhar clan, Bhara clan, clan माने मतलब होता है वंश, और ऊपर जो आपको दिखाया था मैं डायनेस्टी मतलब होता है साम्राज्य, और क्लेन मतलब होता है वंश। तो बता रहा है कि किंग ऑफ द भर वंश, किंग ऑफ द भरा वंश, यहाँ पे भरा वंश लिखा है, देख लो आप। तो किंग ऑफ द भरा वंश कौन था? किंग ऑफ द भरा वंश था भगो भगदत्ता। भगदत्ता नाम के एक राजा थे जो भर वंश के थे। उसके आगे पढ़िए, this Bhar clan is probably identical with the later Bharshiva of the Vakataka age. और ये भी बताया जा रहा है, यहाँ पे देखिए चार पांच प्रमाण आपको दिया जा रहा है। वो ये भी बता रहे हैं कि ये जो भर वंश थे या भर साम्राज्य के ये जो राजा थे, यही आगे चल के भर शिवा शाखा का जो है उद्भव करते हैं या शुरुआत करते हैं। और ये वाकाटका एज में, माने वाकाटका साम्राज्य जो आंध्र में वाकाटका दक्षिण भारत में साम्राज्य था, जैसे भारशिवा साम्राज्य या भर्ष भरों का साम्राज्य था, ऐसे वहाँ वाकाटका साम्राज्य था। उसी एज में, उसी एज में माने उसी समय काल में भारशिवा साम्राज्य भी था। और उस पर जो है भगवत दत्ता, ये जो स्टोन स्लैब है, माने जो स्टोन का जो अभिलेख है जिसके अंदर लिखा हुआ है कि भागदत्ता राजा ऑफ भर वंश, राजा ऑफ राजा भर वंशों का राजा, ये लिखा हुआ है। ये पहली सेंचुरी एडी का है और ये वही भा यहीं से भारशिवा भी शुरू होता है भार वाकटका एज में। और उसमें आपको ये देखिए सामने उसमें ये डेट और इंस्क्रिप्शन दिया हुआ है। और ये जो आप नीचे देख रहे हो एग्जैक्ट यही वर्ड जो आप देख रहे हो अंडरलाइन किया हुआ है, यही वर्ड वहाँ पे लिखा हुआ है, जो ग्रीन अंडरलाइन है। और ग्रीन अंडरलाइन क्या क्या लिखा है उसके ऊपर, तो लिखा है भागदत्ता राजा राजा भरवंश का, और इन्हीं से भारशिव वंश शुरू हुआ है। ये इंस्क्रिप्शन कहाँ मिला आपको? यह इंस्क्रिप्शन मिला है भंडारा में। और यहाँ पे तीन चार प्रमाण दिया जा रहा है। पहला प्रमाण दिया जा रहा है कि भरों का जो शासन था वह पहली सेंचुरी एडी के पहले से था। दूसरा यह प्रमाण दिया जा रहा है कि भरों की लिपि ब्राह्मी लिपि थी। तीसरा प्रमाण यह दिया जा रहा है कि भरो, भर जो है एक वंश है, एक शाखा है। चौथा प्रमाण दिया जा रहा है कि भर साम्राज्य भी था। पांचवा प्रमाण दिया जा रहा है कि भर के ही एक राजा थे भगदत्ता, जिनके जिनके आगे चलकर जिनके वजह से भारशिवा वंश भी शुरू हुआ था। और छठा प्रमाण ये दिया जा रहा है कि भारशिवा जो साम्राज्य था वह वाकाटका साम्राज्य के ही समकालीन साम्राज्य है। और ये स्टोन स्लैब आपने देख लिया, और यह भर डायनेस्टी आपने देख लिया, और ये किस म्यूजियम में है वो भी मैंने आपको दिखा दिया। और एक बार और म्यूजियम आपको दिखा दें, ये म्यूजियम है, ये म्यूजियम है। और यहाँ पे देखिए नागपुर म्यूजियम लिखा हुआ है, और ये गवर्नमेंट के अधीन आता है, 1941 का है, और इस म्यूज़ियम में यह रखा गया है। तो दोस्तों यह इम्पोर्टेंट जानकारी कोई भी आपको पूछ सकता है कि यार आप लोग राजा थे तो आप लोगों के नाम, सभी राजाओं के नाम का अभिलेख मिलता है, तो आप भरों के नाम का अभिलेख कहाँ है, तो उनको सीना तान के गर्व से बताएँ कि भरों के नाम का शिलालेख आज भी नागपुर संग्रहालय में रखा हुआ है। धन्यवाद दोस्तों।